नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम दीपांकर, आप सभी देख रहे हैं Global Vyapar, जहाँ पे हम डिस्कस करते हैं इंटरनेशनल ट्रेड के बारे में, इंपोर्ट एक्सपोर्ट के बारे में, कस्टम क्लियरेंस के बारे में और बिजनेस के बारे में। तो आप लोगों का पिछले वाले ऑक्शन के वीडियो के बाद जो मैंने custom auction का वीडियो बनाया था, उसके बाद बहुत सारे कमेंट्स आए थे। तो सबसे पहले तो मैं आप लोगों से हाथ जोड़ के माफ़ी मांगना चाहता हूँ कि आप लोगों का मैं बहुत रिप्लाई नहीं कर पाता। आप लोग बहुत सारे मेल्स भी करते हैं, फिर कमेंट्स भी आते हैं, फिर Instagram Facebook पे मैसेजेस भी आते हैं, तो मैं आप लोगों को थोड़ा लेट रिप्लाई कर पाता हूँ, तो उसके लिए मैं आपसे हाथ जोड़ के माफ़ी माँगता हूँ। एक्चुअली क्या है ना कि ये मेरा कोर बिज़नेस नहीं है कस्टम, ये ऑक्शन वाला। हमारा एक्चुअली कोर बिज़नेस जो है वो है कस्टम क्लियरेंस और फ्रेट फॉरवर्डिंग का। तो उसमें मैं इतना ज़्यादा बिज़ी रहता हूँ पूरे दिन कि मेरे को ये यूट्यूब करने का ज़्यादा टाइम नहीं मिल पाता। एक्चुअल मैं आप लोगों को सच बताऊँ तो शाम को छः बजे के बाद मैं यूट्यूब के बारे में सोचता हूँ, यूट्यूब का काम पकड़ता हूँ, जो भी आपका कस, ये कमेंट्स वगैरह है या मैसेजेस वगैरह है उसका रिप्लाई करना, वो सारा आपका शाम को छः बजे के बाद ही होता है, जब मेरा ऑफिस का काम खत्म हो जाता है। इस वीडियो में मैं आप लोगों के कुछ डाउट्स क्लियर करने वाला हूँ custom auction के रिगार्डिंग, mstc के रिगार्डिंग, किस तरीके से custom auction होता है, किस तरीके से बोली वगैरह लगती है। मैंने कुछ आप लोगों के क्वेश्चन सेलेक्ट, कुछ कमेंट सेलेक्ट करे हैं जिसका मैं आंसर देने वाला हूँ इस छोटे से वीडियो में। और आगे चल के मैं एक और वीडियो बनाने वाला हूँ जिसमें मैं आपको लाइव डेमो दिखाने वाला हूँ कि किस तरीके से बिडिंग होती है mstc में जब आप रजिस्ट्रेशन कर लेते हैं, जब आपका सारा प्रोसेस हो जाता है तो बिडिंग किस तरीके से होती है, और जो आगे का प्रोसेस है, जो मेन जो डिटेल प्रोसेस है वो मैं आगे एक दूसरा वीडियो लेकर आऊँगा, उसमें बताऊँगा। आज के वीडियो में मैं आप लोगों का एक मोटा मोटा डाउट क्लियर करने की कोशिश करूँगा कि किस तरीके से ये सारी चीज़ें होती हैं। तो सबसे पहला जो आप लोगों का सबसे ज़्यादा क्वेश्चन, जो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन आया था वो था कि रजिस्ट्रेशन कहाँ पे होती है। तो रजिस्ट्रेशन देखिए ऑल ओवर इंडिया में जितने भी ऑक्शन होते हैं ना, गवर्नमेंट ऑक्शन, PSUs के, मतलब जो गवर्नमेंट कंपनीज़ हैं उनके जो ऑक्शन होते हैं, सिर्फ Customs का ही ऑक्शन नहीं होता है, Container जो कस्टम में माल फंस गया उसका। दूसरे जो कंपनीज़ है, बड़ी बड़ी मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज़ है, जैसे ONGC हो गई, आपकी रिलायंस की रिलायंस मैन्युफैक्चरिंग प्लांट हो गया, ONGC हो गया, फिर आपका टाटा स्टील हो गया, ऐसी बड़ी बड़ी जो कंपनीज़ होती हैं बहुत सारी प्राइवेट और गवर्नमेंट गवर्नमेंट की भी जो बहुत सारी मनी मैन्युफैक्चरिंग कंपनीज़ होती है, जैसे कि आपका आ, ये गाड़ियाँ, सेकेंड हैंड गाड़ियाँ भी मिलती हैं आपकी इलेक्शन कमीशन की, एम्बेसीज़ की, तो उन सब का भी ऑक्शन ही होता है। वो लोग कहीं बेचते नहीं है, कबाड़ी वाले को नहीं बेचते, वो एक्चुअली ऑक्शन करते हैं वाया mstc। mstc एक सेंट्रल बॉडी है ऑल ओवर इंडिया में, जो ये सारे गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशन है उनके ऑक्शन को कंडक्ट करती है। तो जितने भी गवर्नमेंट बॉडीज़ के ऑक्शन होते हैं वो mstc के थ्रू ही होते हैं। तो ये ऑक्शन, सेकंड क्वेश्चन है कि ऑक्शन होता कहाँ पे। देखिए हर एक ऑक्शन अलग अलग जगह पे होता है। जैसे Customs क्लियरेंस का, कस्टम क्लियरेंस का ऑक्शन दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में दो ही दो पोर्ट हैं, एक्चुअली तीन पोर्ट हैं। एक है आपका पटपड़गंज, एक है आपका ICD TKD, एक है आपका Airport. तो ICD TKD का ऑक्शन आप लोगों ने देख ही लिया कि किस तरीके से होता है, जहाँ पे Container आते हैं। इसके अलावा आपका Airport का ऑक्शन होता है, जिसके ऊपर भी मैंने एक वीडियो बना रखा है, मैं ऊपर आई बटन में भी दे दूँगा, वहाँ पर जाके चेक कर सकते हैं। और कस्टम वाला, Container डिपो वाला ऑक्शन मैंने आपको दिखाई दिया। इसके अलावा Airport वाला ऑक्शन होता है, और पटपड़गंज में मैंने अब तक कभी ऑक्शन देखा नहीं है। तो Customs के ऑक्शन दिल्ली में इन दो जगह पे ही होते हैं। और इसके अलावा जितने भी गवर्नमेंट आपके यूनिवर्सिटीज़ हैं, IIT में अभी एक ऑक्शन चल रहा है। IIT में पूरा का पूरा उनका जो फर्नीचर था ना, पुराना फर्नीचर, वो सारा का सारा ऑक्शन में लगा हुआ है इस टाइम पे, इंस्पेक्शन चल रहा है। उसकी ऑक्शन डेट मेरे ख्याल में जून के छः या सात तारीख को उसका ऑक्शन डेट है। अभी इंस्पेक्शन डेट चल रहा है, आप लोग चाहे तो जाके आईआईटी में देख सकते हैं। उनका जो पूरा का पूरा फर्नीचर था वो उन्होंने भी ऑक्शन में डाला हुआ है। उसकी भी लिस्ट मैं कोशिश करूँगा कि नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूँ या कोई लिंक प्रोवाइड कर दूँ जिसमें आप क्लिक करके उस पूरे के पूरे लिस्ट को डाउनलोड कर सकते हैं। तो दिल्ली में दिल्ली में ही नहीं, पूरे ऑल ओवर इंडिया में अलग अलग ऑक्शन होते हैं। अलग अलग ऑक्शन का जो देखने का एरिया होता है वो अलग अलग होता है। जैसे कि आईआईटी का हो गया तो आईआईटी में जाके आपको देखना है। आ, फिर आपका इलेक्शन कमीशन का भी एक ऑक्शन चल रहा है इस टाइम पे, जहाँ पे वो अपनी पुरानी गाड़ियाँ बेच रहे हैं, तो उसका आपको कश्मीरी गेट में कोई एक जगह है वहाँ पे जाके देखना पड़ेगा। तो ऐसे अलग अलग लोकेशन पे अलग अलग ऑक्शन चलते रहते हैं अलग अलग टाइम पे। तो इसके बाद सबसे बड़ा वो होता है कि कितना इन्वेस्टमेंट चाहिए यार, कितना इन्वेस्टमेंट कितना इन्वेस्टमेंट चाहिए। इन्वेस्टमेंट का मैं बात करूँ तो इनिशियली तो आपको ग्यारह हज़ार आठ सौ रुपये देना पड़ेगा, जिसमें जो कि आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा mstc में अगर आपको इन ऑक्शन में बोली लगानी है तो। बोली लगानी नहीं भी है, अगर आप चाहते हैं कि ऑक्शन में जाके देखना, तो मेरे को लगता है कि आप किसी भी ऑक्शन में जाके एक बार के लिए देख सकते हैं। हर जगह पे, जैसे कि अपने आई सी टी के डी में तो ऐसा कोई रिक्वायरमेंट नहीं होती कि आपको आईडी पासवर्ड देना पड़ेगा जो आपने mstc से रजिस्ट्रेशन करने के बाद लिया होगा। Airport में भी ऐसा सच कुछ नहीं होता, वहाँ पे एक आधार कार्ड दिखाना होता है, आपको कंपनी का लेटर हेड दिखाना होता है, उसके बेस पे आपका एक टेम्परेरी गेट पास बन जाता है एक दिन का। आप जाइए ऑक्शन में देखिए, फ़ोटो वोटो लीजिए, आपको समझ में आता है नहीं आता है वो आप देख सकते हैं। बाकी दूसरे जो ऑप्शन होते हैं जैसे कि आईआईटी का ऑप्शन हो गया या इलेक्शन कमीशन का, इसके बारे में नहीं बता सकता, इसके बारे में आगे वीडियो लेके आऊँगा, कभी वहाँ जाऊँगा मैं आपको लाइव ऑप्शन दिखाऊँगा, तब जाके मैं वो क्लियर कर पाऊँगा। एज सच मैं अभी अभी के लिए तो custom auction की बात कर सकता हूँ। कस्टम में कभी भी ऑप्शन होगा तो आपको इस चैनल पर आगे अपडेट मिल जाएगा और आके आप देख सकते हैं बिना रजिस्ट्रेशन किए भी। और अगर आप रजिस्ट्रेशन करना चाहते हैं तो ग्यारह हज़ार आठ सौ रुपये का रजिस्ट्रेशन करना है, जिसके थ्रू आपको एक आईडी और पासवर्ड मिलेगा, जिसके जो कि आप लॉगिन करके बोली लगा सकते हैं। जब आप माल वाल देख लेंगे उसके बाद जो होगा वो बोली लगाने के लिए आपको आईडी पासवर्ड चाहिए होगा, जिसके लिए आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। उसकी फ़ीस है इनिशियल इन्वेस्टमेंट जो है वो है ग्यारह हज़ार आठ सौ रुपये और वो एक साल के लिए वैलिड होगा। तो क्या आप लोगों ने बहुत सारे क्वेश्चन, आप लोग आप में से बहुत सारे लोगों के ये क्वेश्चन थे कि क्या पूरा का पूरा Container खरीदना होगा। ये ऑक्शन जो होता है ना, ये लॉट के हिसाब से होता है। कभी कभी एक Container नहीं, दो Container का भी एक लॉट होता है। तो वहाँ पे लिखा होता है कि एक लॉट के अंदर कितना आइटम है, तो एक लॉट आपको पूरा खरीदना पड़ेगा। फिर चाहे एक लॉट के अंदर एक Container हो, चाहे दो Container हो, चाहे तीन Container हो, तो एक लॉट में जितने भी Container होंगे या जितना भी आइटम होगा वो उस हिसाब से आपको बोली लगानी पड़ेगी। ऐसा नहीं है कि आपने एक Container का ऑप्शन देखा उसमें से कुछ माल के लिए बोली लगा सकते हैं। जो वो लोग डिसाइड करते हैं बेचने वाला जो पार्टी है, जैसे कि जो Container auction में कस्टोडियन जो होता है कॉनकोर, वो डिसाइड करता है कि उसको किस तरीके से अपना सामान बेचना है, क्योंकि उसी के अंडर में है सारा का सारा Container, तो उसको डिसाइड करना होता है कि वो किस तरीके से अपना सामान बेचना चाहता है। जैसे कि दो सीमेंट ब्रिक्स के Container थे, दोनों ने दोनों उन लोगों ने अलग अलग लॉट में डाला हुआ था। अगर वो ऐसा करते हैं कि दो सीमेंट ब्रिक को एक ही लॉट में डाल देते तो आप लोगों को दोनों के लिए एक बार में बोली लगानी होती। तो आपको अगर एक Container की अगर उन लोगों ने डिसाइड किया कि आपको एक Container खरीदना तो एक Container का ही करना पड़ेगा। मिनिमम Container के केस में तो मिनिमम एक Container का ही होता है। ऐसा नहीं होता कि एक Container के अंदर बहुत सारे बॉक्सेस हैं तो अलग अलग बॉक्सेस के लिए अलग अलग बोली लगती है। मिनिमम एक Container की बोली एक बार में लगती है, एक लॉट के अंदर एक Container तो होता ही होता है, कभी कभी दो भी हो जाते हैं।
कैसे पार्ट लेना है ऑक्शन में, ये भी बहुत सारे पार्ट कैसे लेना है ऑक्शन में, ये वाला क्वेश्चन भी बहुत आया था। तो पार्ट उसी तरीके से लेना है आपको, mstc में रजिस्ट्रेशन करना है, ग्यारह हज़ार आठ सौ रुपये की फ़ीस है, एक साल के लिए आपका वैलिड होता है। उसके थ्रू आपको एक आईडी पासवर्ड मिलता है, आईडी पासवर्ड से लॉगिन करके आप बोली लगा सकते हैं। बोली नहीं लगाना चाहते चाहते हैं कि सिर्फ मैं जाके एक बार देख लूँ, कि एक्सपीरियंस कर लूँ, तो आप नेक्स्ट टाइम जब भी I C D K D में ऑक्शन होगा या Airport में ऑक्शन होगा, मैं आप लोगों को एडवांस में बता दूँगा, आप मेरे से कांटेक्ट कर सकते हैं। मैं कोशिश करूँगा कि मेरा मेरा नंबर दे दूँ। मैं नंबर इसलिए नहीं देता क्योंकि मैं वैसे ही बहुत ज़्यादा बिजी रहता हूँ और मेरे बहुत बड़ी कोई टीम नहीं है जो कि ये सारी चीज़ें हैंडल कर पाए, तो मैं ही होता हूँ जो रिप्लाई भी करता हूँ, वीडियो भी बनाता हूँ, एडिट भी करता हूँ, तो इसलिए मैं अपना नंबर नहीं डालता हूँ नीचे। तो आगे देखूँ, कोशिश करूँगा कि किस तरीके से आप लोगों को कम्युनिकेट कर पाऊँ और आप लोगों को एडवांस में बता दूँ कि आप लोग आके चाहे जिससे कि आप लोग आके I C D T K D में या Airport में एक बार ये एक्सपीरियंस कर सके लाइफ की किस तरीके से ऑक्शन होता है और आपके काम की चीज़ है कि नहीं है ये। अगला क्वेश्चन था, अगला आप लोगों का ये क्वेश्चन था कि आइटम की लिस्ट कहाँ मिलेगी। तो आइटम की लिस्ट mstc में मिलेगी, उसके लिए आपको कोई रजिस्ट्रेशन नहीं चाहिए। मैं नीचे लिंक डाल दूंगा। E Auction वाला जो पार्ट होता है उसके अंदर अभी करेंटली जितने भी ऑक्शन चल रहे होंगे वो सारे के सारे ऑक्शन आपको दिख जाएंगे वहाँ पे। मैं कोशिश करूँगा कि छोटा सा मैं आपको बीच में डाल भी दिखा भी दूँ लाइव कि किस तरीके से होता है। मैं कोशिश करूँगा कि शायद वीडियो के बीच में मैं डाल दूँ कि इस तरीके से ये चीज़ देख दिखती है कि आपको mstc में जाना है, सर्च करना है कि इस टाइम पे पूरे इंडिया में कैसे ऑक्शन चल रहे हैं, किस तरीके से आप सर्च कर सकते हो, वो मैं कोशिश करूँगा कि वीडियो वीडियो के बीच में कहीं डाल दूँ उसको। तो दोस्तों ये मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरीके से आपको देखना है कि इस टाइम पे दिल्ली में या इंडिया में जिस भी स्टेट में आप रहते हैं उस स्टेट में कौन से ऑक्शन इस टाइम पे चल रहे हैं, कौन से ऑक्शन का क्या इंस्पेक्शन डेट है, कौन से ऑक्शन में कब बोली लगानी है। तो ये सारी डिटेल मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ। आप देखिए मैंने अपना क्रोम खोल लिया है। तो क्रोम खोलने के बाद या इंटरनेट एक्सप्लोरर जो भी चलाते हैं आप, खोलने के बाद यहाँ पे आपको टाइप करना है गूगल में mstc, एंटर करिए। जो सबसे पहली वेबसाइट खुली ये देखिए आपकी, ये M S T C limited, M S T C W W dot M S T C India dot co dot in, इस पर क्लिक करना है आपको। क्लिक करने के बाद ये आपका होम पेज खुल जाएगा। यहाँ पे हिंदी में भी है और इंग्लिश में भी है। हाँ, हिंदी और इंग्लिश दोनों में मैं इसको इंग्लिश कर लूँगा, इंग्लिश में थोड़ा सा ईजी हो जाता है। आप चाहे तो इसको हिंदी में भी पूरा का पूरा नेविगेट कर सकते हैं, हिंदी में भी ऑप्शन है। यहाँ पे आने के बाद आपको जाना है मेन्यू में। मेन्यू में देखिए कितने सारे यहाँ पे ऑप्शंस हैं। काफ़ी थोड़ा आप इनमें ज़्यादा करेंगे तो बहुत सारी सर्विसेज देते हैं। पहले एक्चुअली ये एक कोल रिटेल एक एक कंपनी थी जो सिर्फ कोल में डील करती थी। उसके बाद इन्होंने अपना E Auction का भी स्टार्ट किया था कुछ सालों पहले। तो इसमें आपको अपकमिंग इवेंट्स में जाना है। अपकमिंग इवेंट्स में जाने के बाद E Auction देखिए आपको दिख रहा है। E Auction में आपका क्लिक अपन क्लिक करेंगे। E Auction में क्लिक करने के बाद ये देखिए ये जितने ऑफिसेज हैं, ये ये ऑफिसेज का है एक्चुअल में, ये स्टेट्स नहीं है, ये ऑफिसेज हैं। और जितने स्टेट्स हैं सारे इंडिया में जितने ऑक्शन हो रहे हैं इस टाइम पे लाइव हो रहे हैं, होने वाले हैं आसपास जो है आने वाले महीनों में, वो सारी डिटेल यहाँ पे। अब आपको यहाँ पे सर्च करना है कि दिल्ली में या किसी भी स्टेट में कैसे आप कौन सा चल रहा है। जैसे मैं दिल्ली का सिलेक्ट करता हूँ इस टाइम पे, दिल्ली में कैसे कौन कौन सा चल रहा है तो मैं कैसे ढूंढूंगा इसको। मैं सिंपली कंट्रोल एफ करता हूँ यहाँ पे। देखिए दिल्ली यहाँ लिखूँगा मैं दिल्ली। अब अपन एंटर करते करते जाएंगे। ये देखिए ये एक ऑर्डिनेंस फैक्ट्री मुरादनगर में है। ये है आपका ऑक्शन डेट, देखिए ये ऑक्शन डेट है ना, देखिए दिल्ली मुरादनगर में यहाँ पे आपको ऑक्शन स्टार्ट करने का डेट और ख़त्म करने का डेट डेट आपको दिख जाएगा। ग्यारह बजे शुरू होगा और ये सत्रह यानी बारह तेरह चौदह पंद्रह सोलह सत्रह पाँच बजे ख़त्म हो जाएगा। ग्यारह बजे शुरू होगा, साढ़े ग्यारह बजे नौ छः दो हज़ार इक्कीस को सुबह साढ़े ग्यारह बजे बोली शुरू होगी। नौ छः दो हज़ार इक्कीस को ही शाम को साढ़े पाँच बजे बोली ख़त्म भी हो जाएगी। तो ये बोली वाला डेट है, इंस्पेक्शन वाला डेट आपको अंदर क्लिक करने के बाद पता लगेगा। तो मैं दिल्ली में दिखा देता हूँ इस टाइम पे कौन कौन से चल रहे हैं। तो ये देखिए ये आने वाला है, तो इसका इंस्पेक्शन अभी चल रहा होगा क्योंकि इसका जो बिडिंग डेट है वो नेक्स्ट मंथ का है। देखिए दिल्ली में ये कोई security and exchange board of India है, वहाँ पे भी इस टाइम पे चल रहा है। इसका तेईस छः है, अगले महीने की तेईस तारीख को इसकी बिडिंग शुरू होगी और अगले महीने के तेईस तारीख को ही चार बजे ख़त्म भी हो जाएगी। तो इसके अलावा ये देखिए security and exchange board of India है, ये शायद मैंने देख लिया था। अगला देखते हैं, ये है आपका B S E S Yamuna power limited. देखिए बी एस ई एस का भी चल रहा है इस टाइम पे। ये इकतीस तारीख की इसकी बिडिंग है, आज कितना तारीख है, कल की डेट में इसकी बिडिंग है, यानी आज तीस तारीख है, कल की डेट में इसकी बिडिंग है। तो मोस्ट प्रॉब्ली इसका जो इंस्पेक्शन है वो ख़त्म हो गया होगा, क्योंकि इंस्पेक्शन जो होता है वो तीन चार दिन पहले ही ख़त्म हो जाता है। इंस्पेक्शन के तीन चार दिन बाद ही जनरली बिडिंग जो ऑनलाइन बिडिंग होती है वो शुरू होती है। तो इसका अपन नहीं देखेंगे। आपको मैं आईआईटी वाला दिखाता हूँ खोल के। ये देखिए प्रगति मैदान में भी चल रहा है, इसका भी इसकी भी कल की बोली है। ये दिल्ली पुलिस का ऑक्शन है, ठीक है। ये सेंट्रल रिजर्व पुलिस सीआरपीएफ का भी ऑक्शन चल रहा है इस टाइम पे। हिंदुस्तान पेट्रोलियम, ये आईआईटी, ये आईआईटी दिल्ली वाला मैं जो कह रहा था आपको, देखिए इसकी जो बिडिंग है वो है दो तारीख की, यानी अगले महीने के दो तारीख की, जून के दो तारीख की है। ग्यारह बजे शुरू होगा और ये तीन बजे ख़त्म हो जाएगा ऑक्शन। ये देखिए ये सारी डिटेल है, ओपनिंग डेट आपका ऑक्शन का है, ये ऑक्शन मतलब बोली लगाने वाली डेट है। ये सेलर की डिटेल है कि जो ये अब सामान बेच रहा है वो है कौन, नेक्टर करके कोई कंपनी है, वो अपना सामान बेच रहा है। लोकेशन है आईआईटी दिल्ली, अपना जो हौज़ खास में दिल्ली आईआईटी है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी। और ये टेलीफोन नंबर है, किसी से आपको वहाँ पे बात करनी है ऑक्शन के रिगार्डिंग तो बलजीत सिंह है वहाँ पे contact, Baljeet Singh Bansal contact person है वहाँ पे ऑक्शन के लिए, जो इस टाइम पे आईआईटी में देखभाल कर रहे हैं। देखिए ये सारी ऑक्शन की डिटेल है और ये सारा आइटम है। देखिए ये सारा आइटम है। इंस्पेक्शन डेट मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए इंस्पेक्शन डेट है बीस पाँच से लेके एक छः तक, यानी बीस मई से लेके एक जून के बीच में आप में से कोई कभी भी जा सकता है यहाँ पे और जाके माल देख सकता है कि एक्चुअल में माल क्या है। और उसकी जो बोली शुरू होगी वो होगी दो तारीख से। तो देखिए एक दिन बाद की उसकी बोली है, ग्यारह बजे शुरू होगी और तीन बजे ख़त्म हो जाएगी। तीन बजे ख़त्म होने से मेरा मतलब ये है कि अगर कोई भी बंदा तीन बजे एक रुपये ऊपर की भी बोली लगाता है ना, तो वो छः सात मिनट के लिए एक्सटेंड हो जाता है। दो बज के उनचास मिनट में किसी ने एक रुपये की बोली लगा दी, एक रुपये ज़्यादा की बोली लगा दी, तो वो जो बोली होती है वो एक्सटेंड हो जाती है अगले पाँच छः मिनट तक के लिए। ऐसे जितने बार लोग एक एक रुपये की बोली लगाते रहते हैं, एक एक रुपये ऊपर की बोली, मतलब जो भी कुछ भी अमाउंट ऊपर की बोली लगाते रहते हैं, तो वो जो ऑप्शन है वो एक्सटेंड हो जाता है। और वो ऑप्शन कभी कभी पूरा का पूरा रात तक भी चलता है। मैंने देखा है कि पूरा पूरा रात के तीन चार बजे तक भी वो ऑप्शन चल रहा है, लोग बोली बढ़ाए जा रहे हैं, वो ऑप्शन एक्सटेंड होया जा रहा है। बोली कहाँ लगती है? बोली mstc में लगती है। मैंने बता ही दिया आपको, mstc में रजिस्ट्रेशन करने के बाद आईडी पासवर्ड मिलेगा, तो आईडी पासवर्ड से लॉगिन करके आप वहाँ बोली लगा सकते हैं, जो भी वहाँ की मिनिमम बिडिंग होती है। मिनिमम बिडिंग जनरली एक रुपये से शुरू होती है, एक रुपये से ही सारी की सारी बोलियाँ शुरू होती है, तो एक रुपये से फिर बहुत ऊपर तक भी चली जाती है। जैसे कि अभी सीमेंट ब्रिक का Container मैंने आपको पिछले वाले वीडियो में दिखाया था, वो सीमेंट ब्रिक का Container मेरे ही एक जानने वाले, मतलब मेरे ही एक सब्सक्राइबर ने ख़रीदा है, पच्चीस हज़ार रुपये का वो गया है उनको, पच्चीस हज़ार रुपये की उन्होंने बोली लगाई है, जो कि उनके हिसाब से फाइनल हुआ है। और उनका जो आगे का प्रोसेस है वो आगे जाके मैं आपको बताऊंगा कि किस तरीके से एक बार बोली फाइनल हो जाती है तो क्या प्रोसेस होता है, वो भी मैं आगे वाले वीडियो में आपके लिए ला लेके आऊँगा। तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी मैं आपके लिए अपडेट्स लाता रहूँगा। और आप लोगों में बहुत सारे ये भी, आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने मेरे से ये पूछा क्या मैं रजिस्ट्रेशन भी करवाता हूँ, तो एस एज़ ऑफ now मैं कोई रजिस्ट्रेशन नहीं करवाता हूँ, क्योंकि मेरे पास कोई बहुत बड़ी टीम नहीं है, सारी चीज़ें मेरे को खुद ही हैंडल करनी पड़ती है, इसलिए मैं अपना नंबर भी नहीं डालता। आप लोगों ने देखा होगा, आप लोगों में से बहुत सारे लोगों ने मेरे से नंबर मांगा कि भाई आपका नंबर दे दो, हमें बात करनी है। मैं आपका नंबर भी नहीं देता, क्योंकि मैं ऑलरेडी पूरे दिन सैटरडे से लेकर मंडे से लेकर सैटरडे तक अपने ही काम में इतना ज़्यादा बिजी रहता हूँ कि शाम के सात छः सात बज जाते हैं, मेरे को टाइम ही नहीं मिल पाता। तो आप लोगों के इतने सारे कॉल आएंगे तो मैं कहाँ से हैंडल करूँगा अपने ऑलरेडी जो हमारा कोर बिजनेस है मैं उसको देखूँगा कि इसको देखूँगा। बट मैं कोशिश कर रहा हूँ कि इस बिज़नेस में भी किसी तरह अपना एक सेटअप बना पाऊँ, एक दो लोगों को हायर कर पाएँ। तो एक बार लॉकडाउन खुलने के बाद देखेंगे कि अपन क्या कर सकते हैं इस वाले में, इस काम में किस तरीके से आप लोगों की मैं हेल्प कर पाऊँगा, क्या कोई प्रॉपर सेटअप बनाऊँगा कि नहीं बनाऊँगा, वो तो आगे फ्यूचर में पता लगेगा। तो आप लोगों को अगर कुछ हमारी क्या कहते हैं हम करेंगे इसमें तो आप लोगों को पता चल ही जाएगा वाया वीडियो, मैं डाल ही दूँगा उसको। एज ऑफ now मैं कोई रजिस्ट्रेशन नहीं करवाता हूँ। तो आपका ये भी एक क्वेश्चन था कि क्या जिसका रजिस्ट्रेशन है सिर्फ वही इंस्पेक्शन के लिए जा सकता है? तो कस्टम के लिए, क्योंकि अब मैंने आप लोगों को कस्टम का ऑप्शन दिखाया है, तो custom auction के लिए आप लोगों का अगर रजिस्ट्रेशन नहीं भी है तो आप लोग आ सकते हैं custom auction में देखने के लिए, इंस्पेक्शन करने के लिए। एक नॉर्मल आपकी कंपनी का लेटर हेड चाहिए और आपका आधार कार्ड चाहिए, जो भी आएगा इंस्पेक्शन मतलब माल देखने के लिए उसका आधार कार्ड और जिस भी कंपनी से आया उस कंपनी का लेटर हेड, तो उसके उस उन दोनों चीज़ों के उन दोनों चीज़ों के हेल्प से एक टेम्प्रेरी आपका गेट पास बन जाएगा, जिस गेट पास से आप अंदर जाके शेड में वो माल देख सकते हैं और अपना एक्सपीरियंस ले सकते हैं।
हाँ, कौन सा Container कितने में गया ये भी आप लोगों ने बहुत पूछा मेरे से कि आप, मैंने जो इतने सारे माल दिखाए हैं तो उसमें से कौन सा Container कितने में गया। तो मेरे पे जो दो तीन इन्फॉर्मेशन आई है, एक तो अपना जो सीमेंट ब्रिक्स वाला Container था आ, वो गया है, हमारे एक सब्सक्राइबर ने लिया है, वो है पच्चीस हज़ार रुपये का, उन लोगों की उनकी बोली फिक्स हुई है। और आगे का प्रोसेस मैं नेक्स्ट वीडियो में लेके आऊँगा कि उसके बाद का क्या प्रोसेस था। उसके अलावा जो आपका वो था, क्या कहते हैं, एसी वाला Container, वो गया है छब्बीस लाख रुपए का। एसी वाला Container मैंने अपने वीडियो में दिखाया नहीं था, बट वहाँ पे एक एसी का Container भी था, तेईस टन माल था, अराउंड तेईस टन माल था उसके अंदर। तो उसकी जो बोली गई थी फाइनल वो छब्बीस लाख समथिंग की गई थी, तो छब्बीस लाख रुपए में वो बिका है। पच्चीस हज़ार रुपये का अपना सीमेंट ब्रिक्स वाला Container बिका है। और जो कपड़ों का मैंने दिखाया था, कपड़ों वाले में शायद बोली लगी ही नहीं है किसी की, बहुत कम बोली लगी थी, सौ या दो सौ रुपये, तो समझ सकते हैं। एक मैं आप लोगों को और टिप देता हूँ, मैंने जहाँ तक सुना है कि एक बंदा बहुत पुराना बंदा है, पिछले दस साल से वो कर रहा है, सिर्फ Auction का काम कर रहा है। उसने मेरे को ये बोला था कि बीस बीस रुपये में भी Container निकले हैं। तो ये कितना सच है, ये कितना झूठ है, ये तो आगे पता लगेगा। मैं कभी उससे बात करूँगा, उसको वीडियो में लेकर आऊँगा, तो वो डाउट्स आपके ज़्यादा अच्छे तरीके से क्लियर कर पाएगा। तो I hope कि मैंने आप लोगों के डाउट्स थोड़े बहुत क्लियर कर दिए होंगे कि किस तरीके से सर Auction का होता है। जो थोड़े बहुत आपके मोटा मोटा क्वेश्चन था, मोटा मोटा आइडिया आपको हो गया होगा कि किस तरीके से Auction होता है, किस तरीके से पार्ट लेना है, कितनी फ़ीस वगैरह होती है। तो अगर वीडियो आपको अच्छा लगा है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस चैनल में मैं इस तरह के वीडियोस लाता रहता हूँ, Auction से रिगार्डिंग, इंपोर्ट एक्सपोर्ट से रिगार्डिंग, कस्टम क्लियरेंस से रिगार्डिंग, और इस तरह के tips and tricks tips and tricks आप लोगों के साथ शेयर करता रहता हूँ। तो लाइक कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, सब्सक्राइब कर दीजिए। Thank you, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में। धन्यवाद।